सो गाइज, आप chhatravritti ke liye aay banana चाहते हैं तो आपको edistric पर आना होगा और edistric पर आकर के जो आय प्रमाण पत्र है इस पर क्लिक करना होगा। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा एक, अ, मतलब कि फॉर्म खुल कर चला आएगा। यहाँ पर प्रार्थी का नाम हिंदी में और अंग्रेजी में लिखना है। तो पहले मैं अंग्रेजी में लिखता हूँ प्रार्थी का नाम, फिर उसके बाद, अ, अंग्रेजी के बाद यहाँ पर हिंदी में लिखने के लिए ऊपर जाएंगे और यहाँ पर कॉर्नर में जाकर के अ वाले ऑप्शन पर क्लिक करके मतलब कि इसको अ में, ए, सेलेक्ट कर देंगे। प्रार्थी का नाम यहाँ पर हिंदी में टाइप करता हूँ, ये रहा हिंदी में, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर पिता या पति मतलब, मतलब कि जो भी उनको सिलेक्ट कर लेंगे। खैर यहाँ पे इनके पिता हैं तो यहाँ पर पिता का नाम सेलेक्ट कर लेते हैं और इनके पिताजी का नाम यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। तो यहाँ पर पिता का नाम, अ, लिखने के बाद यहाँ पर नीचे प्रार्थी के माता का नाम लिखना होगा। तो यहाँ पर प्रार्थी के, उम, माता का नाम यहाँ पर मैं यहाँ पर लिखता हूँ, ठीक है। तो चलिए ये प्रार्थी के माता का नाम जो भी है आप यहाँ पर टाइप कर लेंगे, ठीक है। अब आपको करना क्या है कि मतलब कि जैसे ये टाइप हो जाता है तो यहाँ मकान नंबर कोई ज़रूरी नहीं होता है, यहाँ पर मोहल्ला और जो पोस्ट है उसको लिखना ज़रूरी होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा पोस्ट ये हो गया। फिर उसके बाद जो जिला है सिलेक्ट अपने से रहता है, तहसील को आप सिलेक्ट कर लेंगे तो पेज थोड़ा सा रिफ्रेश होगा और पेज रिफ्रेश होकर के ऐसा चलाएगा। यहाँ पर जो भी विलेज है उस विलेज को आप, अ, सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। फिर उपरोक्त यदि डेटा आप चाहते हैं मैंने अस्थायी पता में हो तो यहाँ पर जो बॉक्स बना हुआ है यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो उपरोक्त डाटा अपने से यहाँ पर चला आएगा, देख सकते हैं। फिर उसके बाद मोबाइल नंबर यहाँ पर भर देंगे। फिर उसके बाद मोबाइल नंबर के बाद यहाँ पर व्यवसाय में बच्ची पढ़ाई करती है तो मैं पढ़ाई लिख दूंगा, ठीक है। फिर उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करूंगा और यहाँ पर आएंगे तो लिख रहा है, पूछ रहा है कि परिवार का विवरण देना है। तो परिवार का विवरण ऐसा काम करता हूँ मैं दो लोग का डाल देता हूँ, ठीक है। एक भी डाल सकते हैं, जितना चाहे उतना डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो डाल के इंटर किया तो रिफ्रेश होकर के यहाँ पर दो बॉक्स खोल कर चलाया। एक उस प्रार्थी के बारे में लिखे मतलब कि टाइप कर देंगे या कंट्रोल सी से कॉपी करेंगे और यहाँ पर, अ, नीचे आएंगे और उस मतलब कि कंट्रोल we से पेस्ट कर देंगे, ठीक है। फिर यहाँ पर मतलब कि पूछ रहा है कि उ-, माने कि उसका व्यवसाय क्या है, कंट्रोल सी से कॉपी करेंगे और यहाँ पर, अ, पेस्ट कर देंगे। और वार्षिक आय क्या है, तो वार्षिक आय में मैं बीस हज़ार डाल देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर बीस हज़ार जो भी डालना है, बीस तीस जो भी डालना है डाल सकते हैं, वो तो अपने हिसाब से लेखपाल जी लोग छोड़ेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पर वो बच्चे के जो पिता है उनका मतलब कि नाम को कॉपी करेंगे और दूसरे कॉलम में आकर के यहाँ पर पेस्ट कर देंगे, ठीक है। इनका व्यवसाय क्या है, तो इनका व्यवसाय ऐसा काम करता हूँ मैं मजदूरी डाल देता हूँ, ठीक है। चूँकि मजदूर आदमी है तो यहाँ पर मजदूरी हो जाएगा। फिर यहाँ पर वार्षिक आय मतलब कि वही कंट्रोल सी से कॉपी करूँगा बीस हज़ार और कंट्रोल we से यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा, ठीक है।
अब यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे और सब ये ऑप्शन पढ़ने की ज़रूरत नहीं, छोड़ देंगे, ये पढ़ाई करती है तो इसलिए यहाँ पर आप मतलब कि अन्य स्रोत से आय में जाएंगे और यहाँ पर ये सब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, पढ़ सकते हैं जो भी है, कुशल मतलब कि कुशल मजदूर खेती हर या पेंशन से आय, ये सब है नहीं तो लास्ट में जाएंगे और यहाँ पर कंट्रोल मतलब कि मतलब एक सौ बीस हज़ार आप लिख देंगे, ठीक है। ये सब ऑप्शन छोड़ देंगे, ये कोई मैंडेटरी नहीं होता है, ठीक है। फिर परिवार की कुल वार्षिक आय कितना है तो वही बीस हज़ार कंट्रोल सी से कॉपी करके यहाँ पर कंट्रोल we से पेस्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये बीस हज़ार हो गया। फिर क्या इससे पूर्व जाति प्रमाण बंद मैंने जारी हुआ है तो नहीं पर रहने देंगे। यहाँ पर आवेदन शुल्क हो गया है तो हाँ। राशन कार्ड देखिए यहाँ पर राशन कार्ड अगर नहीं डालेंगे तो यहाँ पर प्रमाण पत्र बनवाने के कारण में मतलब कि सिलेक्ट कर लेंगे, मतलब कि शिक्षण संस्थान में प्रवेश हेतु, ठीक है। यहाँ पर ऐसे सेलेक्ट कर लेंगे। फिर उसके बाद आपको करना क्या है कि यहाँ पर जो थोड़ा सा रिफ्रेश होगा ये पेज, फिर उसके बाद ये संलग्न शीर्षक जो है यहाँ पर आप फोटो को सेलेक्ट कर लेंगे। फिर उसके बाद चूज फाइल पर क्लिक करके आप गैलरी में चले जाएंगे। यहाँ पर चूज फाइल पर क्लिक करेंगे और चले जाएंगे आप गैलरी में, ठीक है। तो यहाँ पर गैलरी में जहाँ भी फ़ोटो है उस फोटो को हम सेलेक्ट कर लेंगे, फिर ओपन पर क्लिक करेंगे, फिर उसके बाद अपलोड कर देंगे, ठीक है। तो ये फ़ोटो अपलोड हो जाएगा आपके सामने, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक पेज खुल के आ रहा है, यहाँ पर लिख रहा है नीचे फ़ोटो मतलब अपलोड हो गया। फिर सिलेक्ट करेंगे, स्वप्रमाणित घोषणा पत्र पर क्लिक करेंगे, फिर उसके बाद चले जाएंगे गैलरी में, जहाँ भी रखे हुए हैं घोषणा पत्र को यहाँ पर मतलब कि चूज फाइल पर क्लिक करेंगे और गैलरी में जहाँ भी घोषणा पत्र है उसको यहाँ पर आया, ठीक है। इसको सेलेक्ट करेंगे, फिर ओपन पर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ से अपलोड पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो ये भी अपलोड होकर के आपके सामने कुछ ऐसा पेज चला आएगा, ठीक है, मैंने रिफ्रेश होता है एक तरह से। फिर उसके बाद यहाँ पर चूज फाइल पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर राशन कार्ड है तो राशन कार्ड या अन्य में आप चाहें तो कुटुंब रजिस्टर कर देंगे तो कभी रिजेक्ट नहीं होगा। लेकिन मैं मतलब कि लेखपाल जी से छुड़वा लेता हूँ, इसलिए मैं आधार कार्ड यहाँ पर अपलोड कर दूँगा। तो अन्य में मैं क्या करूँगा, अन्य पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर एक बॉक्स खुल के इसके बगल में आ गया, ठीक है। आप सभी लोग देख सकते हैं ये, ठीक है। यहाँ पर लिखूंगा आधार कार्ड, ठीक है। तो मतलब कि एक बॉक्स खुल जाएगा, जो भी आप मतलब कि अपलोड करेंगे वो लिख देंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आधार कार्ड अपलोड करूँगा, इसलिए मैं यहाँ पर आधार कार्ड लिख रहा हूँ, ठीक है। तो ये रहा आधार, फिर उसके बाद कार्ड हो जाएगा, ठीक है। तो आप कुटुंब रजिस्टर चाहे परिवार मतलब कि जो भी है वो लिखेंगे तो सही रहेगा, राशन कार्ड, ठीक है। फिर उसके बाद चूज फाइल पर क्लिक करेंगे, जहाँ भी आधार कार्ड को रखे हैं वहाँ से आधार कार्ड को ले लेंगे, ठीक है। यहाँ पर आधार कार्ड रहा, इसको सिलेक्ट किया, फिर उसके बाद ओपन पर क्लिक करेंगे, फिर अपलोड कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर अपलोड इसको कर दिया है, ये रहा, ठीक है। तो चलिए मैं इस पर अपलोड पर क्लिक कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो आपके सामने कुछ ऐसा मतलब कि थोड़ा सा समय लेगा, मतलब कि एक तरह से रिफ्रेश होता है, उस पेज पर अपलोड होता है और अपलोड होने के बाद आपके सामने थोड़ा सा समय ले रहा है, ठीक है, नेट स्लो है, आप लोग घबराइएगा मत और ये आपके समक्ष आ जाएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा वेट करते हैं, लेकिन देखिए तो आपके सामने आ गया ऐसा। तो आपको करना क्या है कि यहाँ पर तीनों अपलोड हो गया, फोटो, स्वप्रमाणित घोषणा पत्र और आधार कार्ड, ठीक है। अब यहाँ पर सेक्रेटरी कोड डालेंगे, ठीक है। मेरा मानना रहेगा कि आप सभी लोग आधार कार्ड के बदले राशन कार्ड को अपलोड कीजिएगा, ठीक है। फिर दर्ज करे पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो देखिए थोड़ा सा दर्ज करे पर क्लिक करेंगे तो ये जितने भी ऑप्शन को आप छोड़े थे ये मतलब कि आ, मतलब एक तरह से ये सही का ऑप्शन सब पर बन जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद दर्ज करे वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा पेज खुल के चला आएगा। यहाँ पर नाम, गाँव, माई बाबू का नाम जो भी है मिला लेंगे और गलत रहेगा तो ये आप नीचे आएंगे और नीचे आकर के यहाँ पर संशोधन करे वाले ऑप्शन पर क्लिक करके संशोधन कर सकते हैं। खैर जब सही है तो दर्ज करे पर क्लिक करने से पहले आपको एक न्यू टैब लेना होगा और सहज को लॉगिन करना होगा, ठीक है, क्योंकि edistric से रिडायरेक्ट होकर के सहज पर ही जाता है। यहाँ सहज होम पर क्लिक करेंगे और हमारे सामने मतलब कि सहज ये खुल करके आएगा। तो आपसे जो भी आईडी और पासवर्ड मांगेगा यहाँ पर मतलब कि आईडी पासवर्ड डालेंगे तो ये मतलब कि सहज होम पेज खुल कर चला आएगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं कि मतलब कि मतलब कितना आपके पास है, मतलब कि ये सब दिखा देगा आपको। फिर उसी पेज पर दोबारा आप चाहें यहाँ पर जैसे सहज को लॉगिन कर लेंगे तो आपको करना क्या है कि यहाँ पर देख सकते हैं कि दोबारा edistric पर आएंगे और फिर edistric पर आकर के दर्ज करे ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो दर्ज करे वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये होता क्या है कि रीडायरेक्ट होकर के आपको सहज पर लाता है। और यहाँ पर जैसे आएंगे तो तीस रुपये आपका पेमेंट करना होता है। और जैसे मोबाइल में या गूगल पे फ़ोन पे में होता है यूपीआई, वैसे वॉलेट पिन होता है, चार अंक का डालेंगे, फिर इसका पासवर्ड डालेंगे। मोबाइल नंबर कोई ज़रूरी नहीं होता है, लेकिन डाल देंगे तो उस व्यक्ति के मोबाइल पर मैसेज चला जाएगा। तो मैं मोबाइल नंबर डालूंगा, ठीक है, ताकि उसको मालूम चल जाए कि ये बन रहा है मेरा, ठीक है। तो यहाँ पर मोबाइल नंबर ज़रूरी नहीं होता, अपना भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने मोबाइल नंबर उस व्यक्ति का यहाँ पर चलो डाल ही देता हूँ, ठीक है। तो जो भी मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर मैंने यहाँ पर उस मोबाइल नंबर को लिख देता हूँ, ठीक है। सो गाइज मैं उस व्यक्ति का मोबाइल नंबर यहाँ पर मतलब कि डाल दिया। फिर उसके बाद पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा मतलब कि आ जाएगा। फिर उसके बाद आपको करना क्या है कि वो यहाँ पर जब डन दिखा देगा तो आपको ओके वाले पर क्लिक करेंगे। पेमेंट सक्सेसफुली दिखा रहा है। आपको क्या करना है, proceed to forward approval authority पर क्लिक कर देना है, ठीक है।
तो आपके सामने एक ऐसा रिसिप्ट आएगा, इस रिसिप्ट को प्रिंट करके रख लेंगे, चाहे उस व्यक्ति को दे देंगे, ठीक है। इससे क्या होता है कि जब भी वो दोबारा आएगा व्यक्ति, मतलब कि आपसे आ जाती है निवास जो भी अप्लाई किए हैं लेने के लिए, तो आप इसी रजिस्ट्रेशन नंबर से लेकर कर उस व्यक्ति को दे सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।